हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। आज की इस वाली वीडियो में मैं अब आप लोगों से बात करने वाला हूं दोस्तों royal Enfield bullet 350 next generation के पांच ऐसे हिडन फीचर आप लोगों को बताऊंगा जो आप लोगों को अभी तक शायद नहीं पता होंगे दोस्तों। एंड बहुत लोग दोस्तों bullet 350 next generation लेने जा रहे हैं एंड वो बुक करा चुके हैं अपनी बाइक ऑलरेडी, लेकिन अभी तक उन्हें इन फीचर्स के बारे में एक्चुअल में नहीं पता है दोस्तों, ठीक है। सो आज मैं आप लोगों को ऐसे पांच फीचर बताऊंगा जो शायद आप लोगों को भी नहीं पता होंगे एंड जिन लोगों को पता है दोस्तों वो तो बहुत अच्छी बात है फिर, ठीक है। तो इसी के साथ ही दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। एंड वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है जो कि है इस वाली वीडियो को एक लाइक करना एंड चैनल पे आप लोग नए हैं, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आप लोग आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी गाइस प्लीज कर दीजिए। चलिए दोस्तों करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट फटाफट से। दोस्तों देखिए, सबसे पहले अगर मैं आप लोगों से हिडन फीचर की बात करूं तो वो है दोस्तों आप लोग जो ये हेडलाइट देख पा रहे हैं दोस्तों रॉयल एनफील्ड की, इस बार दोस्तों bullet 350 next generation के अंदर आप लोगों को दोस्तों एडजस्टेबल हेडलाइट देखने को मिलती है जो इससे पहले आज तक हमें किसी भी रॉयल एनफील्ड की बाइक में देखने को नहीं मिली थी। जी हाँ दोस्तों, इस बाइक के अंदर आप लोगों को एक स्क्रू दिया जाता है जिसकी मदद से दोस्तों आप लोग अपनी हेडलाइट को अप एंड डाउन कर सकते हैं। इसी के साथ ही साथ दोस्तों आप लोग उसको थोड़ा सा अंदर एंड थोड़ा सा बाहर भी आप अपनी हेडलाइट को कर सकते हैं। ये दोस्तों आज से पहले किसी भी रॉयल एनफील्ड की बाइक के अंदर ये फीचर नहीं दिया गया था, तो ये first time ever in Royal Enfield Bullet 350 next generation है जो ये फीचर इस बार हमें दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूं हमारे सेकंड हिडन फीचर के बारे में जो है दोस्तों इसमें एक चार्जिंग पोर्ट आप लोगों को देखने को मिलता है। दोस्तों मेरे से काफी सारे लोग ये चीज पूछ चुके हैं कि भाई इसके बेस वेरिएंट के अंदर हमें क्या चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है, नहीं मिलता है। Guys Royal Enfield Bullet 350 के तीनों ही वेरिएंट्स के अंदर आप लोगों को एक चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है जो दोस्तों बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होता है उन लोगों के लिए जो अपनी बाइक्स पे राइड करना ज्यादा पसंद करते हैं। वाइल ऑन द गो आप अपने फोन को या अपने कैमरे को चार्ज कर सकते हैं दोस्तों अपनी बाइक की मदद से। तो ये है दोस्तों इसका सेकंड फीचर। थर्ड फीचर की बात करता हूं दोस्तों जो कि है ट्यूबलेस टायर। जी हाँ दोस्तों, ये जो फीचर है बहुत सारे लोगों को नहीं पता है दोस्तों। जो आप लोगों को हमारी bullet 350 next generation के अंदर जो टायर्स मिलते हैं ये एक ट्यूबलेस टायर है, लेकिन कंपनी आप लोगों को दोस्तों ये ट्यूबलेस टायर कह के नहीं बेचती है। आप दोस्तों अगर इसी टायर में अलॉय व्हील्स लगवाना चाहते हैं तो आप लोग इन टायर्स में डेफिनेटली अपने अलॉय व्हील्स जो है वो लगवा सकते हैं। आप लोगों को टायर चेंज कराने की जरूरत नहीं है। एंड ये बहुत लोगों को नहीं पता दोस्तों, काफी लोग क्या करते हैं भाई बाइक लेते साथ ही टायर्स और अलॉय व्हील्स दोनों ही लगवा लेते हैं अपनी बाइक के अंदर। लेकिन दोस्तों आप लोगों को एक चीज मैं बता देता हूं, ये जो टायर्स आप लोगों को लगे हुए मिलते हैं अपनी बाइक के अंदर सीएट के, ये एक ट्यूबलेस टायर है।
आप लोग सीधा जाके इसके अंदर अलॉय व्हील्स लगवा लीजिए। आप लोगों को इसको ट्यूबलेस करवाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी आप लोगों को ट्यूबलेस टायर मिलती हैं। कंपनी आप लोगों को दोस्तों ये कह के इसलिए नहीं बेचती क्योंकि कंपनी आप लोगों को इसके अंदर स्पोक व्हील्स दे रही है एंड स्पोक व्हील्स जिस बाइक में होते हैं दोस्तों, सो उसके अंदर आप लोगों को जो ट्यूब है वो डालनी मैंडेटरी हो जाती है, तो इसके अंदर इसलिए कंपनी ट्यूब डाल के देती है। लेकिन अगर आप लोग इसमें स्पोक व्हील्स हटा के अलॉय व्हील्स लगवाना चाहते हैं सो आप लोग इन्हीं टायर्स के अंदर अलॉय व्हील्स लगवा सकते हैं, जिसमें आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। बढ़ते हैं हमारे दोस्तों फोर्थ हिडन फीचर के बारे में, जो कि है दोस्तों ट्रिपर नेविगेशन। दोस्तों अगर आप लोग अपनी बाइक में अपनी new bullet 350 next generation के अंदर अगर आप लोग ट्रिपर नेविगेशन लगवाना चाहते हैं, जिन लोगों को नहीं पता ट्रिपर नेविगेशन क्या होता है मैं आप लोगों को बता देता हूं। दोस्तों ट्रिपर नेविगेशन वो होता है अगर आप अपनी बाइक में इसको लगवा लेते हैं तो जब आप अपनी बाइक में दोस्तों कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, आप लोग कहीं राइड कर रहे हैं, सो आपकी बाइक के अंदर ही उस स्क्रीन के अंदर ही दोस्तों एक छोटा सा मीटर आप लोगों को दिया जाएगा आपके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के साथ में ही, जो आप लोग ये जगह दिख पा रहे हैं यहाँ पे दोस्तों ये छोटी सी स्क्रीन लग जाती है एंड ये आप लोगों को प्रॉपर यहाँ पे नेविगेट करेगा। जो भी रास्ता आएगा आप लोगों को सीधा जाना है, टर्न लेना है, ऊपर जाना है, नीचे जाना है, ये सारी जगह आप लोगों को दोस्तों इसके अंदर ही बताता रहेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आपके फोन में कोई भी कॉल आती है, नोटिफिकेशन आती है, मैसेज आता है, सो ये सारी चीजें आप लोगों को इस स्क्रीन के अंदर दिखाता रहेगा। सो ये दोस्तों आप लोगों को bullet 350 next generation के अंदर देखने को नहीं मिलता है, लेकिन अगर आप लोग दोस्तों इसको एक्स्ट्रा लगवाना चाहते हैं सो आप लोग इस बाइक के अंदर इसको डेफिनेटली लगवा सकते हैं। दोस्तों जिन लोगों को नहीं पता था दोस्तों ये आज से पहले चीज आप लोग इसके अंदर भी ये क्या लगवा सकते हैं, नहीं लगवा सकते, सो कमेंट करके जरूर बताना। एंड आप लोगों को दोस्तों एक चीज और बता देता हूं, ये आप लोगों को फाइव थाउजेंड रुपीज का कंपनी इस बार सेल कर रही है। पहले ये थर्टी फाइव हंड्रेड का आता था, लेकिन अब कंपनी ने इसके प्राइस बढ़ा के फाइव थाउजेंड रुपीज कर दिए हैं। सो जिनको अपनी बाइक में ट्रिपल नेविगेशन लगवाना है सो वो लोग लगवा सकते हैं। वैसे ये हर एक के लिए नहीं होता है, कोई मैंडेटरी ये फीचर नहीं है। इसके अलावा बात करते हैं हमारे fifth and last hidden feature के बारे में, जो कि दोस्तों है स्पीड सीट। दोस्तों क्या आप लोगों को पता है जो bullet 350 next generation है इसके अंदर कंपनी आप लोगों को सिंगल सीट दे रही है, जो कि सबको पता होगा, लेकिन क्या आप लोगों को यह पता है आप लोग इसके अंदर स्प्लिट सीट भी लगवा सकते हैं। अगर आप लोगों को दोस्तों सिंगल सीट नहीं पसंद आ रही है, आप लोगों को स्प्लिट सीट करवाना है या सिंगल सीट करवाना है, तो आप लोग वो सब भी इसके अंदर करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये जो चीज़ है बहुत लोगों को नहीं पता, काफी लोग मेरे से ये चीज़ पूछते हैं दोस्तों कि भाई क्या इसके अंदर हम सिंगल सीट लगवा सकते हैं, क्या इसके अंदर हम स्प्लिट सीट लगवा सकते हैं, क्या हम ऐसी सीट लगवा सकते हैं इसके अंदर जो आगे की अलग हो पीछे की अलग हो। तो हाँ दोस्तों आप लोग बिल्कुल इसके अंदर करवा सकते हैं। काफी लोगों को ये लगता है भाई कंपनी ने सिंगल सीट दे दी तो इसके अंदर अब स्प्लिट सीट कभी लग ही नहीं सकती, अब इसके अंदर ओनली सिंगल सीट ही आप लोग लगवा सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, आप लोग इसके अंदर स्प्लिट सीट और सिंगल सीट दोनों इसको करवा सकते हैं। सो गाइस ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों को फाइव हिडन फीचर बताया जो आप लोगों को bullet 350 next generation के अंदर देखने को मिलते हैं। सो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी आप लोगों को वीडियो कमेंट जरूर कीजिएगा। बाकी अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों चैनल पे आप लोग नहीं थे, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आप लोग आए थे तो चैनल को सब्सक्राइब भी गाइस प्लीज कर दीजिए। चलिए मिलते हैं कल शाम छह बजे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।